Bobi Rajpal अपने आप में एक जाना माना नाम, खासतौर पे अगर कहा जाए तो Sultanpuri के और आसपास के क्षेत्रों के लिए, क्योंकि इन्होंने पिछले साल भी इलेक्शन लड़ा था, लेकिन निर्दलीय इलेक्शन लड़ा था।
हेलो।
इस बार इनको आम आदमी पार्टी की टिप-, टिक-, की तरफ से टिकट दिया गया है।
भाई साहब ठीक हो आप कैसे हो? चलो बढ़िया रख जी।
Bobi जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका the New Indian से बात करने के लिए।
धन्यवाद धन्यवाद सर।
कैसी तैयारी चल रही है आपकी?
सर मेरी तैयारी तो ज़ोरों शोर से चल रही है और पद यात्रा हो रही है, मीटिंगें हो रही हैं, बहुत ज़ोरों शोर से चल रही मेरी है।
हम्म। लोगों का क्या रिस्पांस कैसा मिल रहा है आपको, अगर हम कहें, क्योंकि जैसा आप अपनी तैयारी तो कर रही हैं, लेकिन लोग
सर मेरे लिए तो रो-, लोगों का मतलब बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है, बहुत अच्छा समर्थन मिल रहा है। लोग ये कह रहे हैं हमने क्या कहते हैं अभी तक लेडीज जेंट्स जिता के देख ली, एक बार आपको भी जिता के देखें कि आप, क्योंकि मैं एक्चुअली मैं सो पंद्रह साल से सोशल वर्क करती हूँ, है ना।
हाँ सर पीछे आ जाइए। हम्म, हम्म।
उसी चीज़ को देख के लोगों ने मुझे मतलब कि लोगों ने ही इच्छा जाहिर की कि आप लोग इलेक्शन लड़ें, अभी आप थोड़ी सी कम हेल्प करती, अब जीत जाएंगे तो ज़्यादा करेगी, हमें यकीन है।
आप पहले आप निर्दलीय इलेक्शन लड़ी थी, आम आदमी पार्टी को सिलेक्ट करने का क्या कारण था?
सर आम आदमी पार्टी को सिलेक्ट करने का यही कारण था क्योंकि मैं Anna movement से जुड़ी हुई हूँ, है ना। और क्या कहते हैं Anna movement एक क्या कहते हैं एक पार्टी का जन्म, Anna movement से एक पार्टी का आम आदमी पार्टी का जन्म हुआ, जिसने कि दिल्ली के अंदर ऐसे ऐतिहासिक काम किए कि मुझे लगता है शायद ही बीजेपी या कांग्रेस किसी पार्टी ने ऐसा काम किया हो। जैसे देखो आप स्कूल देख लो कितने अच्छे कर दिए, प्राइवेट से भी अच्छे स्कूल आजकल क्या कहते हैं सरकारी स्कूल हैं, हॉस्पिटलों की स्थिति कितनी अच्छी है, दवाई गोली सब फ्री है, मोहल्ला क्लिनिक है, बड़े बुजुर्गों को तीर्थ तीर्थ यात्रा है, और हमारी जितनी माताएं बहनें महिलाओं के बसों में टिकट फ्री है।
हम्म,
मुझे नहीं लगता कि ऐसे पहले किसी भी सरकार ने इस तरह के ऐतिहासिक काम किए। इस काम को देख के जितनी मैं अपने मुखिया अरविंद केजरीवाल जी की प्रशंसा करूं मेरे लिए बहुत कम होगी।
हम्म। तो आ, जैसे आप इलेक्शन लड़ रही हैं, आपको क्योंकि एक जैसे होता है एक महिला पुरुष वाली चीज़ होती है, तो इस चीज़ को लेकर कभी कोई दिक्कत आने के सामना करना पड़ रहा है आपको या करना पड़े सकता?
जी जी हाँ, करना पड़ रहा है, करना बहुत करना पड़ रहा है। मतलब बतेरे लोग कहते हैं ना, ए, क्या कहते हैं, लोगों के अंदर एक आजकल तो समाज बदल चुका है, आजकल लोगों की सोच बदल चुकी है, मगर कुछ लोग छोटे हैं, छोटी सोच है, इस तरह की बातें उनके अंदर है, मगर कोई बात नहीं, मैंने भी हाँ मैंने उस चीज़ को भी एक्सेप्ट किया।
एक्सेप्टेंस वाली जो बात होती है।
देखो ये तो भगवान की बनाई हुई मूर्ति है सारी, है ना, ये उसी भगवान ने आपको बनाया, उसी भगवान ने हमें बनाया, मगर भगवान कोई बात नहीं, जैसा भगवान जिस हाल में रखे और हमें ठीक है, मगर फिर भी मेरे, मेरी जनता का मुझे भरपूर समर्थन मिल रहा है और हंड्रेड परसेंट नहीं टू हंड्रेड परसेंट हम जीतेंगे।
हम्म, हम्म। आप Sultanpuri में कब से रह रहे हैं? बचपन से ही रहती आई हैं? कैसे, थोड़ा परिवार के बारे में थोड़ा बताइए।
Sultanpuri में सर मैं क्या कहते हैं, कम से कम मुझे पंद्रह बीस साल हो गया यहाँ पे रहते हुए मुझे।
हम्म।
हाँ पहले से सर क्या कहते हैं हम, अ, क्या कहते हैं प्रॉपर मेरे तो जन्म ही दिल्ली का है सर।
पहले कहाँ रहते थे आप? जी, दिल्ली में कौन सी जगह का?
जी दिल्ली में सर यहीं बवाना का।
बवाना का।
जी
तो परिवार के बारे में थोड़ा सा बताएंगे, परिवार में भाई बहन या कुछ इस तरह?
सर परिवार तो सर आपको पता ही है, हमारा परिवार तो हमारे गुरु वगैरह होते हैं, वही एक हमारा परिवार होता है, है ना, आपको पता ही।
अच्छा।
वैसे तो मदर हैगी हमारी, हाँ पिताजी नहीं है।
हम्म। मिलते हैं आप मदर से?
हाँ मिलते हैं साल छः महीने कभी मिलने मिलने चले जाते हैं।
उनको बताया आपने इलेक्शन लड़ रहे हो आप?
जी वो बहुत खुश थे, बहुत एक्साइटेड है।
अच्छा, अच्छा।
हाँ
यहाँ जो आप जिस जगह पर रहते हैं, यहाँ पर आपका परिवार जो आपने बनाया हुआ है, यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं ऐसे, दूसरे समुदाय के लोग, वो लोग भी हैं आपके साथ में, उनका क्या रिस्पॉन्स है आपके इलेक्शन लड़ने को लेकर?
हम्म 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 हम्म। उनका तो रिस्पांस बहुत अच्छा है। उन्होंने तो कहा कि इतनी से मेरा सेवा भाव देखते उन्होंने तो कहा कि आप इलेक्शन लड़ो और आप लड़ोगे तो हमें उम्मीद है पूरी कि आप जीतोगे।
एक सवाल मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपके क्षेत्र में, क्योंकि Sultanpuri ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर बहुत सारी समस्याएं हैं गंदगी को लेकर के और नालियों को लेकर के, लेकिन आप इलेक्शन जीतते हैं अगर, तो आप सबसे पहले क्या बदलाव लाना चाहेंगी?
सर, मैं इलेक्शन जीतती हूँ तो सबसे पहले मेरी प्राथमिकता यही होगी कि मेरे एरिया में साफ सफाई, स्वच्छ अभियान। सबसे पहले मैं अपने एरिया में जितनी भी गंदगी है उस गंदगी को हम जो हमारा झाड़ू उससे सारी गंदगी को साफ करेंगे।
साफ करेंगे।
जी।
और जैसे कूड़े का ढेर है, पहाड़ है, जिसको लेकर के दिल्ली सीएम साहब ने भी दस एजेंडे रखे हैं, उसके बारे में क्या कहेंगे आप?
सर देखो, पहले तो सबसे पहली बात तो MCD में पंद्रह साल से बीजेपी की सरकार है, है ना, और बीजेपी की सरकार है ऐसी भ्रष्ट सरकार है, आपको पता है कि इन्होंने क्या करा, अभी ये तीन कूड़े के पहाड़ बनाने जा रहे थे, फिर उसके बाद इनकी वो एक प्लानिंग था कि सौ सोलह कूड़े के पहाड़, मगर हम ऐसा कतई नहीं होने देंगे, ना हम तीन कूड़े के पहाड़ बनने देंगे, ना हम सोलह कूड़े के पहाड़ बनने देंगे। हम MCD में भी केजरीवाल, हम MCD में भी इस बार केजरीवाल जी आने वाले हैं, MCD में केजरीवाल जी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगी।
तो ये थी हमारे साथ जो कैंडिडेट हैं, Bobi candidate, जो कि इलेक्शन लड़ रही हैं और पूरी तरह से अपना दावा ठोक रही हैं कि वो जीतने वाली है इलेक्शन यहाँ से। कैमरा पर्सन सुमित के साथ मैं आलोक, the new Indian के लिए नई दिल्ली।